हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हम लोगों ने मैट्रिक्स की जो सीरीज़ चलाई थी उसमें हमने मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट्स टॉपिक को ख़त्म कर दिया था और मैंने आपको उसमें कहा था कि आप लोग अपनी तरफ से भी पूरी मेहनत करें, क्योंकि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप उन जो मैंने आपको टॉपिक बताए थे आप उन पर जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको आप घर में सॉल्व करने का प्रयास करें। तो इसी क्रम में दोस्तों आज हम एक टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है MATHEMATICAL STATISTICS। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर भी काफ़ी क्वेश्चंस आने की संभावना रहेगी। MATHEMATICAL STATISTICS को देखा जाए तो एलटी का जो सिलेबस है उसमें अच्छी तरह से डिस्क्राइब नहीं किया गया है। वैसे MATHEMATICAL STATISTICS काफ़ी वास्ट टॉपिक है दोस्तों। स्टैटिस्टिक्स का एक पार्ट आता है। स्टैटिस्टिक्स में आपके जनरली आपके एक फंडामेंटल ऑफ अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स होती है, एक होती है MATHEMATICAL STATISTICS। तो MATHEMATICAL STATISTICS में क्या-क्या चीज़ें आ सकती हैं मैंने यहाँ पर आपके सामने लिखा है। देखिए दोस्तों, मैं पहले ही बता रहा हूँ ये गाइडेंस वीडियो है तो मैं आपको गाइडेंस दे रहा हूँ और बाकी आप इस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा घर में करने का प्रयास कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसमें सबसे पहले देखिए MATHEMATICAL STATISTICS के अंदर क्या-क्या चीज़ें आपकी आ सकती हैं, तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। सबसे पहले आती है measure of central tendency. Measure of central tendency के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा measure of dispersion, measure of variation, measure of skewness and kurtosis, ये कभी आपने नहीं पढ़ा होगा शायद इलेवन ट्वेल्थ में, लेकिन ये मैं आपको पढ़ाऊंगा। Measure of skewness and kurtosis यहाँ तक पूछा जा सकता है एलटी में और पूछा भी गया है काफ़ी एग्जाम में। इसके अलावा देखिए MATHEMATICAL STATISTICS के अंदर कौन-कौन चीज़ें आती हैं। एक तो आपने रैंडम वेरिएबल शायद ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, random variable and distribution function, थोड़ा डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन आगे आ जाता है, ठीक। इसके अलावा प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी, अ, थ्योरी आपने पढ़ी हुई है, लेकिन इसमें थोड़ा एडवांस लेवल की होगी, तो एडवांस लेवल में आपका बेस थ्योरम से थोड़ा आगे चले जाएंगे। इसके अलावा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, अ, भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पिछले बार तो काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन से आ गया था, ठीक है ना। तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन दो तरीके के होते हैं वैसे, तो एक होता है आपका जनरली, एक होता है आपका कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है ना, और एक आपके, अ, जो होते हैं नॉन कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन आते हैं, ठीक है ना। तो जो आपके प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे आपने पढ़े होंगे, एक तो आपने ट्वेल्थ में ही पढ़ा होगा बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है ना। तो वो आपके कैसे डिस्ट्रीब्यूशन है, आपके नॉन कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन के अंतर्गत आते हैं वो। और जैसे कि आपके जो, अ, लाइक, अ, इसके अलावा जैसे आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है या आपके ये काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन है, ये आपके कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है ना। इसमें पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन भी आता है। तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं दोस्तों, ये आपके प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है। तो हम उनके बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेंगे, उन पर बेस्ड जो भी क्वेश्चंस होंगे आप उनको घर में करने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना। तो मैंने आपको पहले ही बताया प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन दो तरह के, एक होते हैं कंटिन्यूस, एक होते हैं नॉन कंटिन्यूस। नॉन कंटिन्यूस को डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन भी बोला जाता है, ठीक है ना। इसके बाद आता है correlation and regression. Correlation regression analysis के बारे में आपने काफ़ी पढ़ा होगा। इसमें हम जो कोरिलेशन एंड रिग्रेशन के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे, जो आपका स्क्यूनेस है यहाँ पर भी आपका कोरिलेशन का उपयोग होगा। तो कोरिलेशन एंड रिग्रेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इलेवन ट्वेल्थ में भी टॉपिक है और इसमें आपका ग्रेजुएट लेवल पे भी काफ़ी आता है, तो ये आपका आ सकता है। इसके अलावा जैसे हमने इसके बारे में तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। देखिए वैसे तो देखा जाए तो MATHEMATICAL STATISTICS काफ़ी ब्रॉड सब्जेक्ट है, इसमें काफ़ी चीज़ें आती हैं। इसमें टेस्ट होते हैं दुनिया भर के, एग्जैक्ट टेस्ट होते हैं, फिर टी टेस्ट, एफ टेस्ट, दुनिया भर की इसमें चीज़ें हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि वहाँ तक ये चीज़ें जाएंगी। इवन ये भी काफ़ी जो चीज़ें हैं ये भी इसमें ग्रेजुएट लेवल की हैं। तो MATHEMATICAL STATISTICS में इतना ही है। MATHEMATICAL STATISTICS का एक सब पार्ट है जो कि न्यूमेरिकल एनालिसिस कहलाता है। न्यूमेरिकल एनालिसिस में अलग से दे रखा है स्पेसिफिक करके, तो वो हम एक अलग तरीके से उसको कर लेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और MATHEMATICAL STATISTICS का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन, तो उसको हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है MATHEMATICAL STATISTICS। देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्टैटिस्टिक्स की। आप स्टैटिस्टिक्स से क्या समझते हैं? देखिए स्टैटिस्टिक्स को तो डिफरेंट डिफरेंट ऑथर ने अपने टाइम टाइम पर डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशन इसकी दी है, लेकिन स्टैटिस्टिक्स का सिंपली मतलब होता है डेटा। ठीक है, मैं आपको सिंपल वर्ड में बताऊंगा स्टैटिस्टिक्स है क्या, वो एक्चुअली है डेटा, ठीक है ना। तो अगर मैं स्टैटिस्टिक्स की बात करूं तो it is a branch of mathematics. ये एक आपकी ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स है जो कि डील करती है with collection, classification, organisation, presentation and analysation, and then आपका जो इसके बाद जो हम इसको क्या करते हैं दोस्तों, हम एक तरीके से इंटरप्रेट करते हैं। तो इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा, यानी कि आपने डेटा को आपने कलेक्ट करते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपका क्या आता है दोस्तों, कलेक्शन। उसके बाद आप क्या करते हैं दोस्तों, उसको ऑर्गेनाइजेशन करते हैं या फिर आप उसको क्लासिफिकेशन करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद आप उसको दोस्तों क्या करेंगे, रिप्रेजेंटेशन, यानी कि आप उस डेटा को रिप्रेजेंट करेंगे। मैं आपको सिंपल एक स्टेप में बताता हूँ। क्लासिफिकेशन के लिए आप क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक सैंपल लेंगे। तो सैंपल को आप क्या बोलते हैं दोस्तों, कलेक्शन। यानी कि जैसे आप इन्वेस्टिगेटर होते हैं ना, तो वो क्या करते हैं, जाते हैं और वहाँ से डेटा को क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। फिर पहले जब आपका डेटा कलेक्ट हो गया और फिर आपके सामने दोस्तों अगर जैसे डेटा अगर पड़ा हुआ है तो आप उसको समझ नहीं सकते। जैसे फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि हमारी क्लास ट्वेल्थ में, क्लास ट्वेल्थ में बच्चों का वेट कितना है, तो मैंने क्या किया कि क्लास में मेरे 48 स्टूडेंट हैं, मैंने सबका डेटा कलेक्ट कर लिया। 48 स्टूडेंट का जब मैं वेट अगर इस तरीके से लिखूंगा ना तो मुझे वो समझ में नहीं आएगा। तो मैं उसको क्या करूंगा दोस्तों, ऑर्गेनाइज करूंगा। ऑर्गेनाइज मैं कैसे करूंगा उसको, यानी कि मैं उसको क्या करूंगा दोस्तों, क्लासीफाइड कर दूंगा। क्लासीफाइड के लिए मैं क्या करूंगा, एक टेबल बनाऊंगा, उस टेबल में उसको दोस्तों क्या कर दूंगा, मैं उसको क्लासीफाइड कर दूंगा। किस तरीके से कर सकता हूं, जैसे मैंने कह दिया कि भाई सपोज करो मैंने देखा भाई क्लास में मिनिमम वेट आपका 48 है, मैक्सिमम वेट मैंने बोल दिया 72 है, तो देखा भाई 48 से लेके 50 के बीच वाले उनकी फ्रिक्वेंसी लिख दी, ठीक है ना, यानी कि जितने बीच में उसके स्टूडेंट होंगे। तो उससे क्या होगा कि मेरे को बहुत इजीली वो डेटा समझ में आ जाएगा। तो इसके बाद क्या मैंने क्या बोला, पहले है कलेक्शन, फिर है ऑर्गेनाइजेशन, फिर है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन के बाद दोस्तों क्या आएगा, रिप्रेजेंटेशन। अब देखिए रिप्रेजेंटेशन कैसे करूंगा, मेरे को इसके इस डाटा को मैं क्या कर सकता हूँ, ग्राफ में दिखा सकता हूँ। देखो ग्राफ में आपके रिप्रेजेंट करने के कई तरीके होते हैं। सबसे पहले आता है आपका बार डायग्राम। बार डायग्राम में हम क्या करते हैं, एक ये बार होते हैं, इनकी मदद से क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। ये बार होते हैं ना, तो मेरे को सपोज करो भाई क्लास में मुझे पता है कि भाई जीरो से ले सॉरी क्या कहते हैं फोर्टी एट से लेके फिफ्टी के बीच में इतने बच्चे हैं, तो मैंने क्या कर दिया, उनकी फ्रिक्वेंसी के अकॉर्डिंग उनके क्या कर दूंगा मैं, बार बना दूंगा, ठीक है ना। जितनी आपकी आ, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी, यानी अगर सपोज करो इसमें तीन बच्चे आते हैं तो बार उतना ही बड़ा बनेगा, अगर इसमें पांच बच्चे आते हैं तो पांच बार बनेंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि जो इसकी हाइट होती है वो वो फ्रिक्वेंसी के क्या होती है, प्रपोर्शन में होती है, ठीक। इसके अलावा एक बहुत फेमस होता है, उसका नाम होता है हिस्टोग्राम। तो हिस्टोग्राम में हम क्या करते हैं, पॉइंट को इस तरीके से कलेक्ट करते हैं और इस तरह से हम हिस्टोग्राम को खींच देते हैं, ठीक है ना। तो ये जो हिस्टोग्राम है, ये सारी चीज़ें आपको क्या बताती हैं दोस्तों, ये आप जैसे कोई एक सामान्य आदमी भी है ना, वो अगर इस ग्राफ को देखेगा तो आप ग्राफ की मदद से वो इजीली क्या कर सकता है, इसको इंटरप्रेट कर सकता है, यानी डेटा को समझ सकता है, ठीक है ना। इसके बाद जब आप रिप्रेजेंटेशन कर दिया तो इसके बाद अगली जो प्रोसेस होती है वो होती है एनालाइजेशन, यानी कि आप स्टैटिस्टिक्सली उसको क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं, ठीक है ना। तो और इसके बाद जब एनालाइजेशन जब आपका हो जाता है तो फिर क्या हो जाता है दोस्तों, इंटरप्रिटेशन, यानी कि हम डाटा को इंटरप्रेट करते हैं और लास्ट में आपका क्या होता है, हम फ्यूचर के प्रोग्राम बनाते हैं। ये आगे का पार्ट है, ठीक है ना। तो फ्यूचर के प्रोग्राम बनाने के लिए दोस्तों हम, या फ्यूचर की जो हम साउंड पॉलिसीज होती है ना, पॉलिसीज वो हमारे किसके आधार पे बनती है दोस्तों, स्टैट्स के आधार पे ही बनती है, ठीक है ना। तो आप ये समझ सकते हैं कि स्टैट आपकी कितनी इंपॉर्टेंट है। तो अब अगर हम बात करें दोस्तों अगर इसके फील्ड की, तो स्टैट्स कहाँ कहाँ यूज़ होता है, तो देखिए आज के ज़माने में स्टैट्स सबसे ज़्यादा एक तरीके से कहते हैं कि दुनिया के सारे फील्ड में देखिए स्टैटिस्टिक्स बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। कैसे यूज़ होती है देखिए, सबसे पहले तो किसमें आता है, मैंने अभी आपको बताया प्लानिंग में। प्लानिंग में अगर आपको आज की यानी भविष्य की प्लानिंग करनी है तो आप किसका यूज़ करेंगे, डेटा का तो यूज़ करेंगे ना। आपके सामने कोई भी चीज़ है, आप उसके बारे में कैसे निष्कर्ष लगा निकालेंगे कि भाई ये चीज़ हम आगे ये करना है। सपोज करो आपने बिजनेस फोरकास्टिंग करनी है, तो बिजनेस फोरकास्टिंग का आप कैसे करेंगे कि आगे जाके आपका इतना सामान बिकेगा या कुछ करेगा, तो आप उसके लिए क्या कहिए, आपको डेटा चाहिए, है ना। आप डेटा को कलेक्ट करेंगे, आप देखेंगे कि भाई हमारा क्या आ, किस तरीके से जो हमारा माल है वो बिक रहा है नहीं बिक रहा है, या कोई भी चीज़ है, आप उसी के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, उस चीज़ को प्रोजेक्ट करेंगे, ठीक है ना। इसी तरीके से आप क्या करते हैं, देखते हैं कि भाई स्कूलों का प्रोजेक्शन करना है कि भाई आगे जाके हम कितने स्कूल हमें आगे जाके खोलने हैं किसी पर्टिकुलर एरिया में, तो आप उसके लिए क्या करते हैं, अभी आप क्या देखते हैं, डेटा निकाल के देखते हैं कि भाई उस पर्टिकुलर एरिया का जो डेटा है वो कैसा है और जो अभी हमारे अभी के जो स्कूल हैं वो किस तरह की परफॉर्मेंस कर रहे हैं, यानी कि हमें क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत हैं आगे जाके हमारे स्कूलों में प्रोवाइड करने की, ठीक है ना। तो इसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, तो प्लानिंग करने के लिए सबसे ज़्यादा क्या होती है, स्टैटिस्टिक्स की आवश्यकता होती है। अगर आपके पास स्टैट्स नहीं है तो आप प्लानिंग नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा मैथमेटिक्स में इसका सबसे ज़्यादा यूज़ है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला कि जैसे मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स तो आपस में बिल्कुल कोरिलेटेड है। स्टैट्स विदाउट मैथमेटिक्स हो नहीं सकती, मैथमेटिक्स विदाउट स्टैट्स हो नहीं सकती। तो आपके पास जब डाटा है तो डेटा को अगर आपने एनालाइज करना है तो आपको जो आपकी मैथमेटिकल टेक्निक है वही उसमें लगती है, तभी जाके आप उस जो आपके पास जो रिजल्ट है आप उसको एनालाइज कर पाते हैं, ठीक है ना। तो स्टैट्स आपका क्या होता है, मैथमेटिक्स में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। इसके अलावा देखिए अगर हम बात करें इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स में भी सबसे ज़्यादा स्टैट्स का प्रयोग होता है, ठीक है ना। इकोनॉमिक्स में भी आपका स्टैट्स का बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है। जैसे कि जितनी भी दोस्तों जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम होती है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम जैसे क्या क्या हो सकती है दोस्तों, जैसे हम बात करते हैं जीडीपी की, ठीक है ना। अगर हमारे देश में जैसे बेरोजगारी चल रही है, तो अब बेरोजगारी क्या चल रही है तो हमें कैसे पता चल रहा है कि भाई जो बेरोजगारी की दर इतनी फलाना फीसदी है, या हमें कैसे पता चल रहा है कि सीपीआई इतना रेट है। हम उसके लिए क्या करते हैं दोस्तों, क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, डेटा का कलेक्शन करते हैं। डेटा अगर हम कलेक्शन करते हैं, स्टैट्स बनाते हैं, उसके बाद हम ग्राफ से उसको रिप्रेजेंट करते हैं, तो हमें पता चलता है कि भाई हमारे देश की जीडीपी इतनी जा रही है ना। तो ये सारी की सारी क्या है दोस्तों, इकोनॉमिक प्रॉब्लम। तो with the help of data, यानी जब हम पे डेटा कलेक्शन होता है तो हमें पता लगता है कि हमारे यहाँ ये खामियाँ या ये चीज़ करने की ज़रूरत है। तो जो फ्यूचर में जो हमारी पॉलिसी बनती है ना, नीतियाँ बनती है, बड़ी बड़ी नीतियाँ, तो वो स्टैटिस्टिकल जो हमारा जो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस होता है उसी के आधार पर दोस्तों वो नीतियाँ बनती हैं। तो आपने इसको भी ध्यान में रखना है कि स्टैट्स का इकोनॉमिक्स में भी बहुत ज़्यादा उपयोग होता है। इसके अलावा मैंने बोला कि स्टैट का बिजनेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तो almost in every stats biology में भी यूज़ होती है, ठीक है ना, मेडिकल साइंस में होती है, और इसके अलावा स्टैट्स वॉर में भी यूज़ हुई है। तो काफ़ी चीज़ें हैं कि दोस्तों जब तक हमारे पास स्टैट्स नहीं है तब तक हम कह सकते हैं कि आप लाइफ के जितने भी एस्पेक्ट्स हैं वहाँ पर आप कहीं ना कहीं लैक करेंगे। तो इसलिए statistics is very very important and it play a vital role और you can say a very key role in every aspects of your life. अब बात करते हैं दोस्तों स्टैटिस्टिक्स की लिमिटेशन की। देखिए दोस्तों स्टैटिस्टिक्स की कुछ लिमिटेशन भी है, इनको भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले क्या होता है दोस्तों, जो स्टैटिस्टिक्स है it is not suited to the study of qualitative phenomena, यानी कि दोस्तों ये सिर्फ क्वालिटेटिव फिनोमिना पे काम नहीं कर पाता, ये सिर्फ करता है क्वांटिटेटिव फिनोमिना में, ठीक है ना। यानी कि अगर आपके पास एक न्यूमेरिकल डेटा जब तक आपके सामने प्रेजेंट नहीं होगा तब तक आप स्टैट्स को यूज़ नहीं कर सकते ना। आपके सामने जैसे सपोज करो आपने किसी की पॉवर्टी नापनी है या ऑनेस्टी नापनी है या आपने उसका कल्चर नापना है, तो आप उसको स्टैटिस्टिक्स की मदद से मेजर नहीं कर सकते। तो यहाँ पर ये इसकी लिमिटेशन हो जाती है। इसके अलावा देखिए दोस्तों स्टैट, स्टैटिस्टिक्स कभी भी इंडिविजुअल पे की स्टडी नहीं करती है। इंडिविजुअल का मतलब समझते हैं ना, यानी एक डेटा, आपके पास एक डेटा है तो उससे हमारा स्टैट्स का कोई मतलब नहीं है। स्टैटिस्टिक्स में हमेशा क्या होता है कि जो आपका बंच ऑफ डेटा होता है, यानी आपके पास आ, कई, जब आप डेटा को कलेक्ट करते हैं तीस चालीस पचास हज़ार लाख करोड़, तब जाके आपको क्या होता है स्टैट्स का आपका उपयोग हो पाता है। तो स्टैट्स का मतलब ये है कि आप एक किसी भी स्पेसिफिक बंदे की आप क्या कर सकते हो, स्टडी नहीं कर सकते हो इसकी मदद से, तो आपको इसमें ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है ना। इसके अलावा देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो स्टैटिस्टिक्स लॉ है वो एग्जैक्ट नहीं होते हैं। स्टैटिस्टिक्स लॉ हमें एग्जैक्ट क्यों नहीं होते हैं, क्योंकि वो दोस्तों हमेशा क्या होते हैं कि कुछ डेटा के आधार पर होते हैं, ठीक है ना। जैसे कि भैया लॉ, जैसे फिजिक्स के लॉ हैं या नेचुरल साइंस के लॉ हैं, वो हमेशा क्या होते हैं दोस्तों, एग्जैक्ट होते हैं, लेकिन जो स्टैट्स के लॉ होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं, अप्रॉक्सीट अप्रॉक्सीमेशन होते हैं, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली ऐसा होगा, ठीक है ना। तो on the basis of statistical analysis we can talk only in the terms of probability, ठीक है ना। हम हमेशा क्या करते हैं स्टैटिस्टिक्स में, हमेशा हम प्रोबेबिलिटी में बात करते हैं कि प्रोबेबिलिटी इसकी इतनी है या इसके ऐसा है, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ठीक। और सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका सबसे बड़ी लिमिटेशन है वो है दोस्तों कि स्टैटिस्टिक्स को मिसयूज्ड किया जा सकता है। देखिए वो आज के ज़माने में बहुत हो रहा है। देखिए स्टैटिस्टिक्स का मतलब ये है कि अगर आप सपोज करो कोई अगर बहुत एक्सपर्ट बंदा है, सपोज करो बहुत एक्सपर्ट है, तो अगर वो स्टैटिस्टिक्स डेटा को हैंडल करेगा तो स्टैटिस्टिक्स को बहुत ही अच्छे से यूज़ किया जा सकता है। लेकिन अगर सपोज करो कि इन एक्सपर्ट बंदा है या सपोज करो एक ऐसा बंदा है कि जो हार्म करना चाहता है आपको, तो वो स्टैटिस्टिक्स का बहुत ही गलत तरीके से मिसयूज़ कर सकता है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे सपोज करो आप अगर आ, इंडिया में बेरोजगारी की दर को दिखाना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, स्टैटिस्टिक्स को मिसयूज़ कर सकते हैं। मिसयूज़ कैसे कि आपने आपने जहाँ पर बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है आप वहाँ पर सर्वे ही ना कराओ, ठीक है ना। या सपोज करो अगर मैं आप जिस एरिया में रहते हैं वहाँ पर आप स्कूलों की कंडीशन को दिखाना चाहते हो, तो आपने क्या किया कि भाई हाई फाई एरिया में ही आपने सर्वे ऑर्गेनाइज किया और फिर वहीं के आधार पर आपने बता दिया कि भाई देखो इस फलाने एरिया के जो स्कूल्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं और एक तरीके से जो लोग हैं वो भी क्या करते हैं उन स्टेट्स पर विश्वास कर लेते हैं कि हाँ जो भी सर्वे किया गया वो बिल्कुल सही किया गया, जबकि ऐसा नहीं होता है रियलिटी में। तो ये भी चीज़ ध्यान में रखने की वाली बात है कि आप जो स्टैट्स का डेटा है उसको आप बहुत गलत तरीके से आप क्या कर सकते हैं, मोल्ड कर सकते हैं। जैसे सपोज करो उत्तराखंड या उत्तराखंड की हम कह रहे हैं कि भाई लिटरेसी रेट इतना है फलाना, तो उत्तराखंड का अगर लिटरेसी रेट 78.8% है तो ये हो सकता है कि पूरा उत्तराखंड का, हम वैसे तो सेंसस है, सेंसस में तो कंप्लीट एन्यूमरेशन होता है, लेकिन सपोज करो अगर ये सर्वे किया गया होता और सिर्फ लिटरेट जहाँ पर आपको पता है कि भाई हाई फाई लोग रहते हैं और वहीं उस सर्वे को किया गया होता है, जैसे अभी देहरादून ने हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट आपकी लिटरेसी प्राप्त कर ली है, तो इसमें भी क्या किया गया दोस्तों कि जो सेलेक्टेड लोग थे 6900 कुछ मतलब लोग थे, तो उनको सेलेक्ट किया गया डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉक में से, तो उन्हीं को सेलेक्ट करके हंड्रेड फीसदी उसको बना दिया गया। तो ये क्या हो सकता है, ये डेटा गलत भी हो सकता है, ये मिसयूज भी हो सकता है, क्योंकि ये एक तरीके से गलत तस्वीर दिखाता है आपको। तो यहाँ पर ये चीज़ है कि जो स्टैट है, स्टैट का क्या हो सकता है दोस्तों, मिसयूज भी मिसयूज भी हो सकता है। इसीलिए दोस्तों कभी कभार ना इसको जो स्टेट है, स्टेट को एक बहुत अच्छी एक इस पे एक क्यूटो बना हुआ है, वो क्यों, वो क्या कहता है कि there are three types of lies, lies, demand lies and statistics. यानी स्टैटिस्टिक्स आपको कभी कभार क्या बोलती है, झूठ बोलती है, ठीक है। इसको भी आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको स्टैट्स के बारे में पता होनी चाहिए।
इसके बाद एक और चीज, उसका नाम है डिस्ट्रस्ट ऑफ स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स की कुछ ये लिमिटेशन के कारण भी दोस्तों, जैसे कभी कभार क्या होता है कि जो लोगों का ट्रस्ट है वो स्टैटिस्टिक्स में कम हो जाता है। इसके बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, होता क्या है कि कुछ स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स ऐसी होती हैं, अगर वो आधी अधूरी छपे तो उससे हमारे क्या होता है कि काफ़ी हम कह सकते हैं कि स्टैटिस्टिक्स पर डिस्ट्रस्ट आता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ, जैसे एक स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स में अगर ये कहा जाता है कि the number of accident taking place in the middle of the road is much less than the number of accident taking place on its side. कहने का मतलब ये है कि मिडिल के रोड में अगर, अगर कोई व्यक्ति मिडिल रोड में चल रहा है तो उसका एक्सीडेंट काफ़ी कम होते हैं रादर देन कि जो साइड में, यानी साइड रेड जो रोड के साइड में चलते हैं उनके एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं और जो मिडिल के अपेक्षा में, ठीक है ना। तो अब इससे क्या निकलता है, इसका अगर हम, अ, अगर हम कंक्लूजन निकाल लें तो ये कंक्लूजन ये बताता है कि इसका मतलब ये है कि आप रोड के मिडिल में चलोगे तो ज़्यादा सेफ रहोगे, ठीक है ना। तो क्या ये एक सही है कंक्लूजन? नहीं है, क्योंकि आधा अधूरा स्टेटमेंट है, क्योंकि इसने ये नहीं बताया कि कितने लोग रोड में मिडिल में चलते हैं और कितने लोग रोड के साइड में चलते हैं, और साइड में जो चलने वाले लोग हैं उनमें से कितने एक्सीडेंट हुए हैं और मिडल में, आ, जो चले लोग उनके कितने एक्सीडेंट हुए हैं, ठीक है ना। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जब तक आपके स्टेट्स पूरे नहीं होंगे या आधे अधूरे स्टेटमेंट होंगे, वो आपके क्या हो जाते हैं, डिस्ट्रेस बढ़ाते हैं आपके स्टैटिस्टिक्स पे, ठीक है ना। तो दोस्तों ये है स्टैटिस्टिक्स के हम एक तरीके से इंट्रोडक्शन है। अब हम जो हमारा मेन कॉन्सेप्ट है, यानी जो हमारे टॉपिक्स हैं, उसकी ओर को बढ़ते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आता है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं भाई फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है। देखिए सपोज करो आपके पास कोई डेटा है, अगर आप उस डेटा को क्लासीफाई करते हैं और इसके बाद आप उसकी रिस्पेक्टेड फ्रीक्वेंसी लिख देते हैं उसके सामने, तो दोस्तों वो क्या कहलाता है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है। जैसे सपोज करो हमने एक, अ, स्टूडेंट, अ, हमने क्लास में कुछ नंबर ऑफ स्टूडेंट हैं और हमने उनके मार्क्स को सपोज करो मैथ्स में उनके कुछ मार्क्स आए और हमने उसको क्या कर दिया, फ्रीक्वेंसी टेबल में रिप्रेजेंट कर दिया। तो देखो इस तरह से रिप्रेजेंट हो सकता है, जैसे 15 में से 19 तो आपके सपोज करो 9 लोगों के मार्क्स आए। इसी तरह से 20 से लेके 24 आपके 11 लोगों के मार्क्स आए, 25 से लेके ट्वेंटी नाइन आपके सपोज करो 10 लोगों के मार्क्स आए, ठीक है ना। तो इस टाइप का जो डिस्ट्रीब्यूशन है दोस्तों ये क्या कहलाता है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है। ये है आपके मार्क्स, ठीक है ना, और ये है स्टूडेंट। स्टूडेंट का मतलब ये है कि आउट ऑफ सपोज करो 50 है, आउट ऑफ 50 में से इनके मार्क्स आए हैं, तो हमने देखा कि भाई 15 में से 19 के बीच में लाने वाले जो लोग हैं वो आपके 9 है। तो इस तरीके से जो इनकी यहाँ पर इनकी एक तरीके से क्लास लिखी हुई है और ये है इसकी फ्रिक्वेंसी, ठीक है ना। अब आप इस चीज़ को ध्यान में रखना कि ये आपकी क्या कहलाती है, ये आपकी कहलाती है क्लास लिमिट। इसको आप ध्यान में रखेंगे, ये है क्लास लिमिट। तो इसमें आपकी जो क्लास लिमिट होती है ये होती है दोस्तों अपर क्लास लिमिट, ये होती है लोअर क्लास लिमिट, ठीक है ना। तो upper class limit and lower class limit. तो अब जो इस टाइप का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है दोस्तों ये आपका होता है इंक्लूसिव टाइप क्लासिफिकेशन या इंक्लूसिव क्लास इंक्लूसिव टाइप क्लासिफिकेशन होता है। ये इस टाइप का क्लासिफिकेशन है। कहने का मतलब है कि जिसमें अपर और लोअर लिमिट दोनों की दोनों आपकी क्लास लिमिट में ही इंक्लूडेड होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंक्लूसिव टाइप क्लासिफिकेशन। एक क्लासिफिकेशन दोस्तों इस तरह से भी हो सकता है, 15 से लेके 20, 20 से लेके 25, 25 से लेके आपका 30। तो ये आपका क्या है कि आपका ये है, ये है आपकी लोअर लिमिट, ये है अपर लिमिट। तो जो अपर लिमिट है वो इसमें इंक्लूड नहीं होती है, ठीक है ना। इसमें सिर्फ क्या होती है, लोअर लिमिट इंक्लूडेड होती है, लेकिन जो अपर लिमिट होती है यहाँ पर भी है, तो यहाँ की क्योंकि ये लोअर लिमिट है तो यहाँ इनका इंक्लूजन है। तो कहने का मतलब है इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सक्लूसिव। ध्यान रहेगा ये क्या टाइप का है, एक्सक्लूसिव, ये है इंक्लूसिव। इंक्लूसिव फिर से समझ लो, इंक्लूसिव टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन क्या होगा, जिसमें अपर और लोअर लिमिट दोनों की दोनों आपकी क्या रहती हैं, क्लास लिमिट के अंतर्गत रहती है। तो इसको आपने ध्यान में रखना। और ये सामने इसकी क्या लिखी हुई है दोस्तों, फ्रीक्वेंसी लिखी हुई है, ठीक है ना। तो इसको ही हम क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। कभी कभार क्या होता है दोस्तों कि जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई 19 में से अगर आप 5 घटाएंगे तो, आ, तो आपका कितना है, 19 में से सॉरी 15 घटाएंगे तो आपका कितना आएगा, 4 आएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें 19 भी क्योंकि इंक्लूड है तो टोटल आपका इसमें डिफरेंस कितना है, 5 का है। यानी कि आपके बीच में जो इसमें जो डिफरेंस है वो आपका 5 का है, इसमें भी 5 है, इसमें भी 5 है। कभी कभार ये जो डिफरेंस होता है वो सेम नहीं रहता है, ठीक है ना। कभी कभार क्या होता है दोस्तों, वो डिफरेंस सेम नहीं रहता है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर जब डिफरेंस आपका सेम नहीं है, हम फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्योंकि यहाँ पर सेम है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, उसके बदले हम क्या लेते हैं दोस्तों, रेशियो लेते हैं, ठीक है ना। हम क्या करते हैं कि जो फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी को जितना भी आपका इसका जो डिफरेंस है उससे हम डिवाइड कर देते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, फ्रीक्वेंसी डेंसिटी लेना उस समय पे ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है ना। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे कि कभी कभार क्या होता है कि हो सकता है कि ये ऐसा हो 90 में से ट्वेंटी सिक्स हो, ठीक है ना, और अगला वाला हो कि सपोज करो 27 से 28 ही हो, ठीक। क्योंकि कभी कभार हो सकता है ना कि जो डेटा है, डेटा का जो आ, हम कह सकते हैं एक तरीके से उसका जो केंद्रण है वो एक ही तरह को हो, तो उस समय पे उस केस में इस तरह के जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसकी आवश्यकता पड़ जाती है, ठीक। तो उस केस में हम क्या करते हैं, rather than using frequency we use frequency density. तो फ्रीक्वेंसी डेंसिटी क्या होता है कि जो आपका इनके बीच का जो डिफरेंस है, डिफरेंस का मतलब ये है कि जो आप अपर लिमिट में से आप लोअर लिमिट को माइनस करेंगे, इंक्लूसिव में आप एक इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है ना। तो उससे आप क्या कर देंगे, टोटल जो फ्रीक्वेंसी है फ्रीक्वेंसी को डिवाइड कर देंगे तो आपकी क्या मिल जाएगी, फ्रीक्वेंसी डेंसिटी मिल जाएगी। तो उस समय पे आप क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी डेंसिटी का प्रयोग करेंगे। इसमें रहे एक चीज होती है आउटलायर। अब आउटलायर क्या है, आउटलायर का आउटलायर का मतलब ये होता है ना कि जब आपका जो डेटा होता है, यानी जो आपके सामने जो डेटा होता है उस समय पे एक ऐसा टर्म आ जाए जो कि बिल्कुल उससे इररिलेवेंट टाइप का हो, जो कि उससे जुड़ा ही ना हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं, आउटलायर। सपोज करो हमने देखा कि भाई आ, सब सपोज करो एक क्लास में कई सारे लोग हैं और 50 लोग हैं, ठीक है। सपोज करो 50 लोग हैं, हमने उनके वेट नापे तो हमने देखा कि भाई सबके वेट हैं 60 से लेके 50 के बीच में, ठीक है ना। अब एक बीच में 100 वाला आ गया, या सपोज करो 125 वेट वाला आ गया, ठीक। तो ये क्या है, आउटलायर है। हमने देखा भाई सबके वेट 50 से 60 के बीच में, लेकिन एक के 125 आ रहा है, तो इसका मतलब ये आउटलायर टाइप का है कि जिसका जैसा हम देखते हैं ना कि भाई डेटा तो भाई 50 से 60 के बीच में ही है, लेकिन 125 बिल्कुल बाहर का डेटा आ गया टाइप का ना, तो इसको क्या बोला जाता है, आउटलायर बोला जाता है। तो कभी पूछा जा सकता है कि आउटलायर क्या होता है, तो आपके सामने रिप्रेजेंट कर देंगे तो आप उसको निकालना आपके आप, हो सकता है कि आ जाए, ठीक। तो इसको ये आपके I hope कि समझ में आ गया होगा कि भाई फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, ठीक। तो अब इसमें एक चीज़ और है कि इसमें जैसे सपोज करो जैसे क्लास है तो हम इसके बीच के क्या कर सकते हैं, इंटरमीडिएट क्लास को हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इंटरमीडिएट क्लास या फिर सपोज करो हम उसको क्या बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी क्लास भी बोला जाता है। तो फ्रिक्वेंसी क्लास को अगर आपने निकालना है तो आप क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करके डिवाइडेड बाई क्या कर देंगे, टू कर देंगे, तो आपकी जो, जो इसकी जो वैल्यू है वो आप आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे आपका ये क्लास इंटरवल है ना, तो ये क्लास इंटरवल में आप एक्स निकालना है तो आप क्या करेंगे, nineteen plus eleven by two कर देंगे। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा, नाइनटीन प्लस ये हो जाएगा थर्टी बाई टू, तो ये आपका कितना आ जाएगा फिफ्टीन। तो इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अच्छा, अब इसके बाद आता है दोस्तों कंटिन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए कंटिन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जैसे मैंने बोला एक्सक्लूसिव टाइप, तो जीरो से लेके फाइव, फाइव से लेके टेन, टेन से लेके फिफ्टीन, इस तरह का अगर आपके सामने डिस्ट्रीब्यूशन है तो दोस्तों किस तरह का कंटिन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, क्योंकि इसमें कोई गैप नहीं है, ठीक है ना। अब अगर सपोज करो हम इंक्लूसिव टाइप को देखें, जैसे सपोज करो मैं कहता हूँ जीरो से लेके फोर, फिर ये हो जाता है फाइव से लेके नाइन, फिर नाइन की जगह पे हो जाएगा टेन से लेके फोर्टीन। तो ये दोस्तों क्या है, कंटिन्यूस नहीं है, ठीक है ना। हम चाहें तो इसको कंटिन्यूस भी बना सकते हैं। हम इसको कंटिन्यूस कैसे बनाते हैं, देखिए हम क्या करते हैं, इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखते हैं। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वन का है, तो वन का हम क्या कर देंगे, आधा कर देंगे, यानी पॉइंट फाइव को हमने यहाँ पर ऐड भी करना है, ठीक है। आप इसको ध्यान में रखेंगे, यहाँ पर हम ऐड करेंगे और यहाँ से हम क्या कर देंगे, लास्ट से हम इसको आ, सॉरी यहाँ पर से हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे और यहाँ पर इसको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। तो आपने करना क्या है कि यहाँ से आपने इसको इससे आपने पॉइंट फाइव सब्ट्रैक्ट करना है, इससे पॉइंट फाइव आपने क्या करना है, ऐड करना है, ठीक। तो कैसे बनेगा, देखो जीरो में से आप जीरो पॉइंट फाइव करेंगे तो हो जाएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव और फिर ये हो जाएगा आपका कितना फोर पॉइंट फाइव। इससे आप पॉइंट फाइव अगर आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, देखो फोर पॉइंट फाइव और ये हो जाएगा आपका कितना नाइन पॉइंट फाइव। फिर टेन में से माइनस करेंगे तो आपका अपने आप ही किसमें बन जाएगा, देखो कंटिन्यूस में बन जाएगा, ठीक है ना। बस मैं आपको शो करने के लिए दिखा रहा हूँ, ठीक। चलो एक काम करते हैं, सिंपल वाला ले लेते हैं, टू से लेके फोर, फोर से लेके आपका कितना है सिक्स, और फिर सिक्स से लेके आपका कितना है सिक्स से लेके सेवन, ऐसा बना लेते हैं, ठीक। या टू से लेके फोर, फोर से लेके एट, और फिर इसके बाद कितना हो जाएगा एट से लेके टेन, ऐसा बना लेते हैं। अब <clears throat> ये आपका, सॉरी मैं इसको सही कर लेता हूँ एक बार। करना क्या है देखिए दोस्तों, जैसे सपोज करो इंक्लूसिव है, मैं कहता हूँ टू से लेके फोर, ठीक है। फिर मैं ले लेता हूँ फाइव से लेके आपका कितना हो जाएगा, टू से लेके फोर है, five two three four five six seven, ठीक। फिर सेवन हो गया, इसके बाद आ जाएगा एट से लेके टेन। अब माना सपोज करो ये कैसा है आपका, इंक्लूसिव है, है ना, है नहीं है, ये आपका कैसा है, इंक्लूसिव है। अब आपको क्या बनाना है, इसको एक्सक्लूसिव बनाना है, यानी इसको कंटिन्यूस में कन्वर्ट करना है। तो पहले आप क्या करेंगे, इन दोनों के बीच का गैप देखेंगे, यानी कि आपने अपर लिमिट और लोअर लिमिट इन दोनों के बीच का गैप देखना है। तो कितना इनके बीच का गैप, वन है, तो आप वन का आधा करेंगे यानी पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव आप इससे सब्ट्रैक्ट करेंगे और इसमें क्या करेंगे, ऐड करेंगे, यानी कि लोअर लिमिट में पॉइंट फाइव ऐड करना है, अपर लिमिट में सब अपर लोअर लिमिट से सब्ट्रैक्ट करना है पॉइंट फाइव और अपर लिमिट में ऐड करना है। तो क्या हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा आपका 1.5, इससे सब्ट्रैक्ट करेंगे ये हो जाएगा 4.5, इससे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा 4.5, और ये आपका कितना हो जाएगा 7 में से ऐड कर देंगे यानी 7.5। इस तरह से इसको इससे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना बन जाएगा 7.5 और ये आपका कितना हो जाएगा 10.5। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये बस आपको समझाने के लिए है और I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। इसके बाद आता है फ्रिक्वेंसी पॉलीगन। फ्रिक्वेंसी पॉलीगन का मतलब ये है कि आप क्या करेंगे, जैसे सपोज करो सबसे पहले इसको फ्रिक्वेंसी पॉलीगन से सब पहले समझ लो हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम में हम क्या करते हैं दोस्तों कि सपोज करो आपकी जो क्लास इंटरवल है उसको आप सबसे पहले किस में कन्वर्ट करते हैं, कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में करते हैं। अब इसकी जो फ्रिक्वेंसी रहेगी, जैसे मैंने बोला 1.5 से लेके 4.5, 4.5 से लेके 7.5 इस तरह से ना, तो इस, इसकी फ्रिक्वेंसी माना 2 है, इसकी 3 है, इसकी 4 है। तो सपोज करो इसकी, इसकी फ्रिक्वेंसी 1.5 से 4.5, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा, ठीक। इस तरीके से ये माना 2 है और ये 3 है और ये 4 है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा सेवन, फोर पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव में इस तरह से बन जाएगा, ठीक। और फिर इस तरीके से सेवन पॉइंट फाइव से लेके आपका कितना है टेन पॉइंट फाइव यहाँ पर लिख लेते हैं ये। तो ये आपका क्या बन गया दोस्तों, एक तरीके से ये आपका हिस्टोग्राम बन गया, ठीक है ना, हिस्टोग्राम बन गया। अब हम क्या करेंगे, अगर इनके बीच के पॉइंट्स को अगर मैं मिला लूँ, इनके बीच के पॉइंट्स को मैं मिला लूँ तो क्या बन जाएगा, एक तरीके का फ्रीक्वेंसी पॉलीगन मिल जाएगा, ठीक है ना। यहाँ से हम इसको ऐसे इस तरह से इसको मिलाते हुए चले जाएंगे, तो इसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी पॉलीगन, ठीक है ना। आप इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अब आता है इसमें पहला हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। इसके बारे में आपने पढ़ा होगा। देखिए मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आपको क्या बताता है, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आपको दोस्तों ये बताता है सेंट्रल पार्ट के बारे में आपको जानकारी देता है। कोई भी जो डेटा है ना, उस डेटा के आपको अगर सेंट्रल पार्ट के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो इसके लिए आप मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी की आवश्यकता पड़ती है। तो फ्रिक्वेंट अगर आप इसको आ, सही तरीके से समझें तो आपको ये एक तरीके से एवरेज एवरेजली आपको बता देता है कि जैसे सपोज करो अगर हम किसी ऑफिस में चाहें कि भाई क्या यहाँ पर सैलरी मिलती है, लेट सपोज करो हम एक ऑफिस में गए और किसी प्राइवेट ऑफिस में अगर हम गए तो अगर हमें पता लगाना है कि भाई यहाँ पर सैलरी कितनी मिलती है, ठीक है ना। अब वहाँ पर हो सकता है कि भाई सैलरी किसी की दस हज़ार हो, किसी की पंद्रह हज़ार हो, किसी की पच्चीस हज़ार भी हो सकती है, ठीक है ना। तो ऑन एवरेज अगर आपसे कोई बोलेगा कि यार यहाँ सत्रह से अठारह हज़ार मिल जाती है, ठीक है ना, तो समझ रहे हैं ना इसका मतलब क्या है, तो सत्रह से अठारह या बारह जितना भी बोल बनेगा पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये, तो ये एक्चुअली आपको क्या दे रहा है, ये ऑफिस में तो कई सारे एम्प्लॉय होंगे, सबकी सैलरी डिफरेंट होगी। लेकिन अगर आपसे कोई पूछेगा, आप अगर जानना चाहोगे कि यार सैलरी वहाँ पर कितनी मिलती है, तो आपसे बोलेगा कि यार ऑन एवरेज यहाँ पर पंद्रह से अठारह हज़ार के आसपास सैलरी मिल जाती है, ठीक है ना। तो यानी कि आपको एक तरीके से जितना भी डेटा है, जितना भी डेटा है उसका सेंट्रल पार्ट के बारे में उसने जानकारी दे दी। तो अगर आपके पास मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है तो आपको क्या करते हैं, जहाँ पर जो आपका एक तरीके से आपके पास बहुत सारा जो डेटा है वो कहाँ की ओर को सेंटर्ड है, यानी कहाँ की ओर को केंद्रित है, उसके बारे में आपको दोस्तों पता लगता है। तो इसके डिफरेंट डिफरेंट मेजर होते हैं। इसमें सबसे पहला जो मेजर होता है वो क्या होता है दोस्तों, मीन, ठीक है ना। दूसरा आपका होता है मीडियन, तीसरा होता है mode. Okay, mean median mode के बारे में आप बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। इसके अलावा एक और होता है, इसको बोलते हैं ज्योमेट्रिक मीन, ठीक है, ज्योमेट्रिक मीन भी होता है, और एक होता है दोस्तों हार्मोनिक मीन, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी उसके दोस्तों पांच मेजर होते हैं। एक होता है मीन, मीडियन, मोड और ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं। देखिए सबसे ज़्यादा आपको एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो सेंट्रल टेंडेंसी को जो हम मेज़र करते हैं तो उसके बारे में भी आपको कई चीज़ें आनी चाहिए कि जो हम ये मेज़र निकालते हैं ये क्या, इनके, इनकी क्या खूबियाँ होनी चाहिए, ये भी आपको पता होनी चाहिए। जैसे कोई भी मेज़र है वो आइडेंटिकल मेज़र कब कहलाएगा, इस पर बेस काफ़ी क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। आप अगर देखेंगे, अगर आप पुराने एग्जाम भी देखेंगे तो वहाँ पर स्टैटिस्टिक्स में जो मेजर हैं उनकी खूबियों पर काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। जैसे कि आप मीन के बारे में क्वेश्चंस आ सकता है, कुछ इस टाइप का क्वेश्चन आएगा हाइपोथेटिकल टाइप का, जहाँ पर आपको ज़्यादातर उसके एप्लीकेशन के बारे में पूछा जाएगा। आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि भाई मीन का फॉर्मूला क्या है, तो उसकी एप्लीकेशन भी कभी कभार डायरेक्टली क्वेश्चंस एग्जाम में पूछी जा सकती है, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले तो क्या होना चाहिए, ये रिजिडली डिफाइंड होना चाहिए। जो भी मेजर है, चाहे मीन है, मीडियन है, मोड है, उसको डिफाइंड होना चाहिए बहुत अच्छी तरह से, ठीक है ना। इसके अलावा बहुत इजी टू कैलकुलेट होना चाहिए और रेडिली कंप्रेसिबल होना चाहिए। आप उसको इजीली कैलकुलेट कर लें और आसानी से वो, मतलब आप उसको आसानी से समझ सकें, ठीक है ना। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा it should be based on all observation. देखिए जो भी आपके पास डेटा होता है या जो डेटा होता है उसका पूरा उपयोग होना बहुत ज़रूरी है। तो जो भी आपके पास जो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में जो मेजर होते हैं वो it should be based on all observation, ठीक है ना। जैसे कि मीन है, मीन आपका सारे ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड होता है। मीन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, अर्थमेटिक मीन का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, सबका सम करेंगे डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ठीक। लेकिन जो मीडियन होता है, मीडियन आपका सारे ऑब्जर्वेशन पे बेस नहीं होता है, मोड भी आपका सारे ऑब्जर्वेशन में बेस नहीं होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर चीज़ है कि it should be based on all observation, ठीक है ना। It should be suitable for further mathematical treatment. कहने का मतलब है कि इसका हम आगे कहीं उपयोग अगर करना चाहें तो उसका उपयोग भी होना चाहिए। जैसे कि मीन बहुत यूज़ होता है आगे जाके, ठीक है ना। अगर आपको आगे जाके वेरिएंस निकालना है या फिर आपको सपोज करो स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो वहाँ पर भी क्या होता है, मीन का यूज़ होता है, ठीक है ना। तो कहीं पर क्या होता है, it should be suitable for further mathematical treatment, यानी कि आगे जाके भी उसका मैथमेटिकली कहीं यूज़ होना चाहिए, ठीक है ना। और इसको it should be affected as little as possible by the fluctuation of sampling. कहने का मतलब है कि जब हम, अ, फ्लक्चुएशन होगी सैम्पलिंग में, यानी कि डेटा में अगर कुछ चेंज होगा तो उससे इसको बहुत कम इफेक्ट पड़ना चाहिए, जबकि मीन को हम देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है अगर डेटा में अगर थोड़ा सा भी चेंज कर दिया जाए, जबकि मीडियन और मोड इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो एक तरीके से कुछ इनमें कमियां हैं, कुछ इनमें अच्छा है, मतलब कुछ किसी में कोई कमी है, किसी में कोई अच्छा ही है। ये अभी हम डिस्कस भी करेंगे, don't worry, लेकिन मैं आपको बस एक, अ, तरीके से आपको बता रहा हूँ ऊपर ही ऊपर, ताकि आपको बहुत अच्छे से इसका आइडिया आ जाए, ठीक है ना। और इसके अलावा it should not be affected by the extreme value, जो आपकी लास्ट की वैल्यू है उससे ज़्यादा इसको इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है ना। अब अगर आप देखें तो मीन है, मीन बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो जाता है एक्सट्रीम वैल्यू से, ठीक है ना। अगर हमने एक्सट्रीम वैल्यू अगर जैसे बहुत ज़्यादा है तो मीन की वैल्यू भी चेंज हो जाती है, लेकिन जो मीडियन है, मोड है, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता एक्सट्रीम वैल्यू से ना। तो एक तरीके से ये जितने भी मेजर हैं, अ, इनको देखा जाए तो प्रोफेसर यूल थे, इन्होंने बताया था कि भाई क्या-क्या खूबियाँ होनी चाहिए एक आइडेंटिकल मेज़र में। तो ये सारी की सारी जो खूबियाँ लिए हुए जो मेज़र होते हैं वही आपके आइडेंटिकल मेज़र कहलाते हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो ज़्यादातर आइडेंटिकल मेज़र कोई है नहीं, इसीलिए इतने सारे मेज़र की आवश्यकता पड़ी। कोई किसी चीज़ में अच्छा है, कोई किसी चीज़ में अच्छा है। तो देखा जाए तो फिर भी मीन सबसे इसमें बेस्ट मेज़र माना जाता है, क्योंकि it is based on all observation, तो मीन माना जाता था। लेकिन फिर भी मीन में भी काफ़ी कमियाँ थी, तो इसलिए मीडियन आया, मोड आया, ज्योमेट्रिक मीन, हार्मोनिक मीन, सबके अपने अपने फ़ायदे हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो क्या क्या होना चाहिए, it should be rigidly defined, it should be, uh, easy to calculate ना, it should be based on all observation, ठीक है ना, it should be suitable for further mathematical treatment, ठीक है ना। एंड इसके अलावा it should not be affected by the, it should be, uh, it should not be affected by the extreme value, और इसके अलावा it should not be affected as little as, uh, possible by the fluctuation of data, यानी अगर आप डेटा को फ्लक्चुएट करेंगे तो उसमें ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए। तो ये हैं दोस्तों एक तरीके से मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के पांच मेजर, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों अगर हम बात करें, सबसे पहले आता है अर्थमेटिक मीन। अर्थमेटिक मीन के बारे में आपको पता ही है कि लेट सपोज करो आपके पास, uh, there are n set of observation x one x two से लेके एक्स एन। लेट सपोज करो अरेंज नहीं है, उनकी कोई फ्रिक्वेंसी नहीं है, तो सबको सपोज करो सबकी फ्रिक्वेंसी वन है, तो जो अर्थमेटिक मीन होता है एक्स बार होता है वो क्या होता है, one upon n summation of X I. कहने का मतलब यह है कि आप क्या कर देंगे, सबका सम कर देंगे और फिर उसके, उसको डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से। लेकिन सपोज करो अगर ये ऑर्गेनाइज है, ऑर्गेनाइज है तो कहने का मतलब क्या होगा, इन सब की कोई फ्रिक्वेंसी होगी, इसकी फ्रिक्वेंसी एफ वन है, इसकी फ्रिक्वेंसी एफ टू है, इसकी फ्रिक्वेंसी एफ एन है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, X one into F one plus X two into F two से लेकर आपका कितना हो जाएगा X N F N divided by आप क्या कर देंगे टोटल फ्रिक्वेंसी का सम कर देंगे। ये सब चीज़ें आपको आती होंगी सब, I hope. तो मैं बस आपको बस एक तरीके से आपका रिवाइज टाइप का मैं इसको करा रहा हूँ। तो एक्स बार बराबर क्या होता है, summation F I X I upon summation F I, where summation F I का मतलब क्या होता है, टोटल सम ऑफ फ्रिक्वेंसीज को हम कैपिटल एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ओके, दोस्तों अभी हमने पढ़ा एक्स बार बराबर क्या होता है, one upon N summation F I X I, N की वैल्यू क्या होती है दोस्तों, समेशन ऑफ एफ। लेकिन कभी कभार क्या होता है दोस्तों, हमारे पास डेटा काफ़ी बड़ा होता है, तो उस समय पर हम क्या करते हैं, एज्यूम मीन मेथड का उपयोग करते हैं। तो देखिए ये शॉर्टकट मेथड्स हैं, मैं आपके सामने डायरेक्टली फॉर्मूला लिखूंगा, आप इसको समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है ना। जैसे सपोज करो मुझे निकालना है भाई एक्स आई है, एक्स आई को मैंने क्या कर, मैं क्या कर दूंगा, एज्यूम मीन से इसको डेविएट कर दूंगा, तो एक्स आई माइनस मैं क्या लिख दूंगा, ए। एज्यूम का ये ए का मतलब है एज्यूम मीन जो हम अपने मन से बीच का कोई डेटा को मानेंगे, तो इसको मैं क्या लिख लेता हूँ, डी लिख लेता हूँ, ठीक है ना। तो अब क्या होगा भाई, इसका मतलब है कि अगर मैं एफ आई डी आई निकालूँ तो एफ आई डी आई की जो वैल्यू होगी वो बताओ कितनी होगी, F I into X I minus A, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से ये देखिए क्या हो जाएगा, F I X I minus ये हो जाएगा ए इंटू एफ आई, ठीक है ना, एफ आई डी आई, ठीक। अगर मैं बोथ साइड समेशन ले लूँ और तो क्या हो जाएगा, summation F I D I बराबर हो जाएगा summation F I X I minus A, ये हो जाएगा समेशन एफ आई, ठीक है ना। अब एक काम करता हूँ मैं, समेशन एफ आई से अगर मैं डिवाइड कर दूँ तो यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, summation F I D I upon summation F I is equal to summation F I X I divided by summation F I minus A, ठीक हो गया। तो इस पार्ट को अगर मैं इधर ले आऊँ तो ये आपका summation F I X I upon summation F I क्या है, मीन है, तो x bar is equal to हो जाएगा A summation F I D I upon summation F I. तो ये एज्यूम मीन मेथड है, इसका आप यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी आपको ईजिली पड़ेगी जब आप, जब आप मीन निकालने बैठेंगे, ठीक है ना। तो इसका मतलब है x bar is equal to हो जाएगा A plus summation F I D I upon summation F I. आप मेरे संग संग आप कॉपी पकड़ के बैठा करिए और आप इसको सॉल्व कर सकते हैं बहुत ईजिली, ठीक है। ओके, अब कभी कभार क्या होता है कि आपको क्लास इंटरवल दिया रहता है। अब क्लास इंटरवल के केस में आप क्या करेंगे, डी को आप क्या लिख लेंगे, X I minus A upon H लिख लेंगे, ठीक है ना। तो उस केस में आप बिल्कुल वही वही आप दोबारा से प्रोसेस अपनाएंगे, एच डी आई बराबर आपका कितना हो जाएगा, एक्स आई माइनस ए हो जाएगा, जो कि मैंने अभी आपके सामने किया था। तो अब जो फॉर्मूला है वो हो जाएगा X bar is equal to A plus H upon N आ जाएगा समेशन एफ आई डी आई, ये इसका फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है ना। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अर्थमेटिक मीन को निकाल सकते हैं। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आती है प्रॉपर्टीज ऑफ अर्थमेटिक मीन में। देखिए सबसे पहली जो प्रॉपर्टीज है कि algebraic sum of deviation of set of values from their arithmetic mean is zero. कहने का मतलब यह है कि समेशन X I minus X bar हमेशा क्या होता है, ज़ीरो होता है, ठीक है ना। यानी कि अगर आप इनका सम करेंगे deviation from their arithmetic mean, जैसे मैंने अभी एक्स आई माइनस ए निकाला था ना, तो एक्स आई का अगर आप डेविएशन लेंगे एक्स बार से तो उसकी जो वैल्यू आती है हमेशा क्या आती है, ज़ीरो आती है। उसको प्रूव भी कर सकते हैं, क्या हो जाएगा, summation X I minus summation X bar, ठीक। अब summation X I minus summation X bar, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, एक्स बार तो आ जाएगा बाहर, तो ये क्या आ जाएगा एन, ठीक। तो आप ये बताइए summation X I, summation X I आपका क्या होता है, summation X I upon N बराबर तो आपका क्या होता है एक्स बार, तो समेशन एक्स आई आपका क्या है आपका दोस्तों एन एक्स बार है। तो यहाँ पर आप इसकी जगह पे एन एक्स बार रख देंगे, माइनस एक्स बार एन रख देंगे, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, ठीक है ना। यही चीज़ फ्रिक्वेंसी वाले में भी निकल जाएगी अगर एफ है तो, ठीक। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, the arithmetic mean of the sum of deviation of set of values from their arithmetic mean, arithmetic mean से जो आपकी वैल्यूज़ का जो डेविएशन अगर उसका सम निकालेंगे तो हमेशा जीरो आता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, इसको ध्यान में रखना, ठीक। ओके, इसके बाद दूसरी प्रॉपर्टी जो इसी तरह की प्रॉपर्टी है, लेकिन इसमें हम क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, यानी summation X I X I minus X bar का होल स्क्वायर ले लेंगे, ठीक है ना। अब बात करें अगर दोस्तों summation X I minus X bar का होल स्क्वायर है, यानी कि अगर हम जितना भी आपका डेविएशन है फ्रॉम एक्स बार इसके स्क्वायर का सम करें तो दोस्तों ये क्या होता है, मिनिमम होता है, ये ध्यान में रखना है। इसकी वैल्यू आपकी क्या होती है, मिनिमम होती है। कहने का मतलब है कि अगर हम एक्स बार की जगह पे कोई और ले लें, सपोज करो ए ले लें, तो उसकी जो वैल्यू होती है वो इससे ज़्यादा होगी, इसकी वैल्यू सबसे कम होती है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी कि आप इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, बाद में अगर अगर आप इसका अर्थमेटिक मीन निकालेंगे तो ये क्या बन जाता है दोस्तों, वेरिएंस बन जाता है, यानी वेरिएंस बन जाता है। उसका अगर आप अंडर रूट ले लेंगे तो क्या बन जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन बन जाएगा, ठीक। तो कहने का मतलब ये है कि the sum of square of deviation of data from their arithmetic mean is minimum, यानी ये मिनिमम होता है, ठीक। अगर आप चाहो तो इसको प्रूव भी कर सकते हैं, ए मान लेते हैं इसको। अब आपको मैक्सिमम मिनिमम की कंडीशन पता है ना, आप क्या करेंगे, इसको डिफरेंशिएट कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू कितना हो जाएगा दोस्तों।